चिटफंड कंपनी के मैनेजर को पुलिस ने ग्वालियर से पकड़ा। ये न्यू अपडेट 23 जुलाई 2020 की आप यहाँ पर देख सकते हैं। हेलो फ्रेंड, नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान। जैसे कि आप जानते हैं कि हम सभी चिटफंड कंपनियों से पीड़ित निवेशकों को अपनी तरफ से जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है वो आप तक पहुंचाते हैं। दोस्तों, आज जो हम आपके लिए ये लेटेस्ट न्यूज़ लेकर आए हैं, ये न्यूज़ दुनिया अखबार से आई है और नई दुनिया अखबार में आज चिटफंड कंपनियों के लिए क्या बड़ी खबर है, चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे हमारा अनुरोध है कि चैनल पर बने रहें ताकि आपको पता चल सके कि शहर थाना क्षेत्र में संचालित चिटफंड कंपनी संचालकों ने एफडी का समय पूरा होने के बाद भी उपभोक्ताओं को उनकी राशि का भुगतान नहीं किया है। भुगतान नहीं किए जाने पर उपभोक्ताओं ने थाने पहुंचकर चिटफंड कंपनी संचालकों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी। इसके बाद गुरुवार को एक चिटफंड कंपनी के मैनेजर को पुलिस ने ग्वालियर स्थित कार्यालय से पकड़ लिया। इस कंपनी के खिलाफ कुछ दिन पहले पीड़ितों ने शहर थाने में मामला दर्ज कराया था। गौरतलब है कि कुछ दिन पहले 45 वर्षीय फरियादी अरुण पुत्र सुरेंद्र वर्मा निवासी ठाकुर बाबा रोड ने बताया कि उनके शहर में संचालित chit fund company Sahara credit society व सहारा क्यू शॉप व स्टार मल्टीपर्पज़ कोऑपरेटिव सोसाइटी में अपने नाम पर तीन लाख पैंतालीस हज़ार रुपये, तीन लाख पिछहत्तर हज़ार रुपये तथा अपनी पत्नी रेणु वर्मा के नाम पर सात लाख पिछहत्तर हज़ार रुपये जमा कराए थे। इसके अलावा लक्ष्मी वर्मा, भगवान दास सोनी और मनोज शिवहरे द्वारा जमा कराए गए गए थे, परंतु समय पूरा होने के बाद भी पैसा वापस नहीं किया गया है। इसे लेकर थाने पहुंचे फरियादियों की शिकायत पर पुलिस ने चिटफंड कंपनी संचालकों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच में लिया था। इसी कार्रवाई के चलते chit fund company Sahara credit society manager Lalit Mohan Mishra को पुलिस ने ग्वालियर से पकड़ लिया। मामले को लेकर सिटी थाना टी I Yashwant Goyal ने बताया कि फरियादी की रिपोर्ट पर चिटफंड कंपनी के खिलाफ मामला दर्ज किया था। Chit fund company Sahara credit society के मैनेजर को पकड़ लिया गया है। दोस्तों, ये बड़ी लेटेस्ट न्यूज़ इस वक्त जो हमारे पास आई है, ये एक ऐसी इस वक्त कार्रवाई की गई है जिसमें सहारा चिटफंड कंपनी के मैनेजर को पकड़ा है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आप जानते हैं कि सहारा एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है और निवेशकों का पैसा लेकर बैठी हुई है और निवेशकों को पैसे देने के नाम पर केवल आश्वासन ही दिए जा रहे हैं। दोस्तों, ये बड़ी खबर अगर आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक।